नमस्कार आजादी का अम्रित महुस्षब का सुब्स अपसर पर सबी को सागत करता हो भारत का आस्वाम और मनिपूर आज्यों में विश्नुप्रिया मनिपूरी लुक रहते है विश्नुप्रिया मनिपूरी भारत का साधिनत्व संग्रा में बर्चर कर हिश्चा लिया था ऐसा इतिहास में लेखा है आठाराशो सातानो संग का सिपाई विद्रो में भी विश्नुप्रिया का कुछ सूसंतान सिपाई विद्रो में भागिदरी हुआ था ओ लुगों का नाम है मैजोर बांग सिंग, गिलो सिंग, तबिना सिंग, तुसिरा सिंग, नुतन सिंग, पलवार सिंग, पैसा सिंग, कोईलाच चंद्र सिंग, साम सिंग, नरा सिंग और भागवती मिश्रवादी ओर लुगों को पकाड़ने के लिए एक नया बंदर्वस्त किया गया था जिसको सिख का बरकांदास दाम से जना गया अदलत में विचयार होने के बाद दुसी सहबस्त करके कलापनी में देसांतोर और किसी ने दिपांतोर में जाने का समय डर से जहासे पानी में कुद कर जान दे दिया बाकी बचा हुआ सबी को आजिवन करावास और मित्तु दंडो दे दिया बंगदेश का सासन बार जब स्टिंडिया कमपनी ने लिया था तब ओ लुगों का चिरस्ताई बंदवस्तो यानी पर्मेनेन सेटेलमेंट निती के कारण जमिदार और पुलिस का हास से बसने के लिए विश्नुप्रिया मनिपुरी लुगों ने भूँ संगर्स करना परा था विश्नुप्रिया मनिपुरी गाउ में आकर पुलीस जुलम करते बक्त मन्जुरी खेत्रानी और बर्गुल अजा नामक एक आदमी ने पुलीस का उपर हाथ उठा कर देश सुन्ने पर मजबूर हुआ था चिरस्ताई बंदवस्त भारत सादिन होने का बहुत दिन बाद 1906 सन में बातिल किया गया उसके बाद भानवोल में हुआ किसक बिद्रों में भी विश्नुप्रिया मनिपुरी लुगों ने बर्चर कर हिश्शा लिया था यहां में भी ब्रिटिस सरकार का प्रिष्ट पुषक में गराव हुआ अत्ताचरी जमिदारों ने क्रिषक का उपर बहुत जुलूम किया था एसा की ओ लुगों का घरवारी अगरा हाती ने धस्त किया गया उस बिद्रों का प्रतिनी दित्तों किया था बैकुंटो सर्माजी उसके अलाबा निकुंजो गुस्सा में गिरिंद्रो शिंगों किष्टो मनी शर्मा औरोतों में लहावसेनाख खत्रियानी और बैकुंटो सर्माज का तेज़सीलर की कुमारी लिलावती शर्मा ओलुक ने असेम सहस के साथ मुकाबिला किया था बात में जाकर और भी सदिश्व इस बिद्रों में सामेल हुआ था ओलुक का नाम है बुद्धिमंत सिंह, नवद्धिप सिंह, बिद्धा सागर सिंह और दिनाना सिंह बीटिसों ने भानुविल का प्रताफि सज्जन चववा सिंहों का प्रसास समगर आठ दस हाती लगाकर सिंहों का सहजुक से धस्त करके वहाँ पर ओ लुगों का केम बनाया गया इतना होने का बावजुत ओ लुगों ने बीटिस सरकार और जमिदार के साथ को भी मिमंसा पर नहीं गिया और किसी ने विशाज घात बता भी नहीं किया ओ लुगों का एक ही पॉन था करेंगे या मरेंगे बाद में जाकर सिलेट जिला कॉंग्रेस ने कॉंग्रेस अंदुलन को शमर्तन करके अंदुलन और जूरदार किया था बिश्नम मंत्र में दिक्खित मनिपुरियों ने मुहत्ता गांधी का अहिंग सानिती ग्रहन करने के बाद सिपायों में आकर जब जुलम करता था तब संख घंटा सेलफूं आधी बजा कर सबी को जाग्रत करता था हाती लेकर आने से ढागडूल और करता लादी बजाने से हाती भाग जाता इससी घटेना का समाचार सुनकर कॉंग्रेस पाटी का सवापती पंडित जहलाल नहरू भी बानुबिल में आकर संग्रामियों के साथ मुलाकात किया था उनके लाबा कलिकाता का बंकी मुखार जी और नेताजी सुबच चंद्र बोस भी बर्तवन बांगलादेश का कुलावर में एक जना समावेस में जुगदान करके वापस जाने का बक्त बानुबिल में जाकर मनिपुरियों का बिरत्तो का प्रसंसा करते हुए वो लुक का सामने प्रणामुलाक बक्तिता दिया था बिटिश सरकार ने कॉंग्रेस का साथ एक समादान में आने के लिए 1998 में साइमन कमिशन भारत में आने का बात महत्तागंदी का नित्तित्त में साइमन कमिशन को बैकट करने के लिए भीखातो आएन अंदुलन का सुरू किया तो आप विश्नुप्रिया मनिपुरी का कुछ देश्प्रेमी व्यक्तियोंने नोक्री में रहते हुए भी कॉंग्रेस में जुगदान के आथा ओ लोगे किष्नकुमार सिंह शीक्षक, माधनमожд सिंह एकसाइस इनिस्पेक्टर, प्रमुत सिंह दारोगा, किष्नमSer, जोजेंदर सिंह शीक्षक, राजकुमार सिंह अमीन आदि राजकुमार सिंह्व ने खुद का एक घर में कॉंग्रेस अफिस बैठाने के लिए बिटी सरकार का आखो में दुसी साइब बस्त हुआ था 1931 का साधिनता संग्रा में हजारी चोग का समाकान्त बाबु ने सस्त्रिक नुगलीमा देवी के साथ मिलकर नेहरु जी का सामने कॉंग्रेस में जुगदान किया था समागान्तु सिंह जी अभिवक्त शिलेट जिला का कॉंग्रेस का सवापोती था और पत्नी नुगली मादे भी संपादिका बनी थी पार्टी में सक्री होने के बाद पुलिसों ने उस परिवर काउप पर इतना जुलूम किया वो बर्णन नहीं किया जा सकता घर में कुछ रहने से जैसा बसन पत्र या गरू अगरा गरू भैस अगरा रहने से भी पुरू करके लेके जाता और समागान्त बाबु को हमेशा सुपर रहना पड़ता था उनिश्य ब्याले सन भारतियों साधिनत्य संग्राम का चराम पर जाए अंधूलन का आग पूरा देश पर फेल गया बेंगल प्रविंशियल कॉंग्रेस कमिटी का सरफ से करेंगर्ण साबडि औभीशन से समाकांत बाबु को बताया गया तब समाकांत बाबु का नेत्रित में अंधूलन का प्रस्थिती हुआ उनका सहजुगी बहुत संग्रामियों ने उस अंदुलन में हिस्सा लिया चारो तरोक देशभक्ति सदेशी गानों का लहर गुण जुड़ा लेकिन ओलुक ज्यादा दूर जान नहीं पाया उसी समय पाथारकंदी थाना का दारोगा बनमाली केउट का नेत्रितों में एक पुलिस डलने सामाकांतो बाबु और कुछ सहजुगी को बाजारी छोरा नामकिस्तान पर ग्रेपतर कर लिया उसके बाद उन्हीं लुगों को करेंगों जेल में भेज दिया वहां में राजबंदी होकर कुछ दिन रहना परा और तीन सो रुपया जरीमाना देना परा उन्हीं का एक अंतो सहजुगी होकर साधिनत संग्राम में कांग पढ़ने वाला का नाम जेसा तराचान सिंहों कुमार सिंहों कालाचान सिंहों जिलाकमबा सिंहों खुबे सिंहों आधि संग्रामचलाने के लिए रुपया का जरूरत भी पड़ता है तब कभी-कभी भागान हुंडी लूट करना भी पड़ता था ओ काम के लिए तिनोखाल गाउ का चोकवस नेता बदन सिंगा ने आगबाग लिया था साथ में उनका सहजुगी तुकु सिंह, धन्हानी सिंह, नित्ताई सिंह, गिरक सिंह, सनाभा सिंह, तुलानंद सिंह, मदुमंगल सिंह, मानिक सिंह, जामिरला गाउ का सुनाच्यान सिंह, कचुबारी गाउ का बललभी सिंह, बिलबारी गाउ का मदंचान सिंह, चोद्री और ज पिर्बंद गाउगा गुपी मुहन सिंगों आदि अभी बात है पुरा सादिनोंता अंदुलोन का कहिनी बताना भी संभब नहीं होगा यहां मैं स्रीप जो विश्णु प्रियाल मनिपूरी लुगों ने बरचर कर हिस्सा लिया था और भारत सरकार जो लुगों को सतंत्र सनानी बलकर सन्मानित किया है ओ लुगों को जितना हो सके मैं स्रीप ओ लुगों का नाम बताने का कोशिस करूंगा ओ लुखे सर्बस्त्री रसराश सिंगों नंदो किशन मुखार जी तमरपत्र पाने वाला राजा बाभु सिंगों गकुल्चान सिंगों मनुक बाभु सिंगों नंदो किशन सिंगों बिधायाद नदामों सिंह, गुसाय सिंह, शुरंद्र कमार सिंह, अभी ताम्रपत्र पाने वाला, महंद्र सिंह, मनमाले सिंह, भुपेंद्र सिंह आदि सदेशी अंदुलों का भक्त पर गाओ या सहर में प्रचार मैध्धम का अच्छा जरिया था सदेशी गान उसी समय विस्नुपृया मनिपृरी समास का जागरन कभी गुकुलानन्द गितिस्वामी और प्रताबबर एलागा का देश प्रेमी सिल्पी जेसा दुर्गाचरन सिंह, नैट्टोकार दुर्गाराम सिंह, अशिनी सिंह, हमंतो सिंह, इश्षर मिस्त्रो, ग्याने सिंह, कालासेना रासकुमार, चंद्र शेकर सिंह, शुनादन सिंह, मेनो सिंह, बद्र सिंह, परमे सिंह, दिरेंद्र सिंह, आदि अद में यादों में आ रहा कुछ शतंत्र सनानियों का नाम बता कर में ये पोग्राम खर्टम करने का इजाज़त चाहूंगा और लोगों का नाम है सर्बस्त्री जिलाखंबा सिंगो कोईरेंग सिंगो शुकमय सिंगो तराले मा देवी और्जुन सिंगो गिरिंद्र सिंगो नरेंद्र सिंगो पुकुलेशर शिंगो आदि भारत के इस महांसुप अपसर पर सभी को याद करते हुए में आप लोग से बिदा चाहता हूँ सभी को मेरा नमस्कार, बंदे मातरम भारत मता की जोए आप सभी को मेरा सथ सथ प्रणाम, नमस्कार Later in the year, Gandhi launched his salt appare to break the British law that made salt manufacture a government-y motherly the long march which he began with a few followers fired the imagination of the masses the Mahatma strength was the ability to inspire ordinary men and women even adolescents, to volunteer as of Dagnese upon his core, the trickle would become a stream more powerful than a tidal wave, sweeping all before it the question was, could the mighty British Empire match the force of non-liolence? he tried out this non-violent soul force, not only against British colonial rule but also to root out debilitating social evils in India the causes espoused by Gandhi were never abstract non-violent satyagra was time and again utilized to liberate those in bondage ameliorate their suffering under restore them to the dignity as the crisis created by war on the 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 झाल झाल